नमस्कार दोस्तों, चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम कुलदीप सिंह है। सो फाइनली HPPSC ने अपने इंटरव्यू की डेट्स जो है रिलीज़ कर दी हैं। 15 जून से आपके एचपीएस के और बाकी जो भी अलाइड एग्जाम्स नोटिफाई किए गए थे उनके इंटरव्यू होने वाले हैं। Now guys, uh, मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बनाया कि आप किस तरह से अपने इंटरव्यू में एक्सेल कर सकते हैं और किस तरह से हम लोग मॉक इंटरव्यूज के तहत आपके जो है इश्यूज या आपके जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स हैं उनको हम लोग हाईलाइट कर सकते हैं, आप उन्हें जान सकते हो। बट ये सेशन जो है डिफरेंट होने वाला है क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस हम लोग को आते हैं, कैंडिडेट्स पूछते हैं कि क्या वो इश्यूज हैं, क्या एरियाज हैं जहाँ पे कि जिसके कारण बच्चों को कम मार्क्स मिलते हैं। सो आज इस सेशन में मैं वही बात करने वाला हूँ कि किस तरह से क्या वो इशूज़, क्या वो एरियाज रहते हैं इंटरव्यू में जो अगर आप अच्छे से परफॉर्म नहीं करो तो you can fail in your interview guys. So बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप इन चीज़ों का ध्यान रखोगे तो I am sure आपका इंटरव्यू जो है काफ़ी अच्छा होने वाला है। सो चलिए विदाउट फर्दर अड्यू फटाफट से हम लोग देखते हैं कि इंटरव्यू में आपको ऐसे क्या काम नहीं करने हैं। Now interview जो है, जो भी हम लोगों का सिविल सर्विसेज का इंटरव्यू होता है वो एक फॉर्मल इंटरव्यू होता है, वो एक फॉर्मल डिस्कशन होता है, एक फॉर्मल वाइवा वॉइस होता है, जिसमें हम लोग क्या करते हैं, एक पैनल होता है, जनरली फोर और फाइव मेंबर्स का पैनल होता है जो आपसे ऑफिसर लाइक क्वालिटीज की एक्सपेक्टेशन रखता है, आपसे जो है twenty minutes, thirty minutes, forty minutes तक इंटरेक्ट करता है और वो इस तरह से आपको जज करते हैं कि आपके अंदर एक ऑफिसर बनने की क्वालिटीज है कि नहीं। ठीक है जी, हम कहते हैं ना, हम लोगों को पहले बुक को जज से, बुक को, बुक को सॉरी कवर से जज नहीं करना चाहिए, बट यहाँ पे जो है वो जजमेंट किया जाता है। कुछ सवाल पूछे जाते हैं कैंडिडेट की पर्सनैलिटी के ऊपर, उसकी प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच के ऊपर, उसकी क्रिटिकल रीजनिंग के ऊपर, उसके सोशल इशू हैंडलिंग कैपेसिटी के ऊपर, जिससे जो है ये आंका जाता है कि वो किस तरह का या किस तरह से वो एक अच्छा ऑफिसर हो सकता है। तो कुछ आपको ऐसी चीज़ें हैं जो नहीं करनी है, जो जिन चीज़ों को अवॉइड करना है, जिन चीज़ों के ऊपर काम करना है, जिससे कि आप अपने इंटरव्यू में फेल नहीं होंगे। तो अगेन सबसे पहला क्या है, सबसे पहली चीज़ है आपका ड्रेस कोड। ड्रेस कोड आपको जो है फेल करवाने में सबसे इंपॉर्टेंट भूमिका निभा सकता है। कैसे? अगेन गाइज, जनरली क्या होता है, जो भी सिविल सर्विस एस्पिरेंट्स होते हैं जब वो इंटरव्यू में जाते हैं तो जनरली फॉर्मल कपड़े पहनते हैं, जैसे कि विमेन जो है वो जनरली साड़ीज पहनती हैं एंड जो मेन uh, होते हैं वो जनरली सूट्स पाते हैं विद टाइज, है ना। सो इवेंचुअली क्या होता है कि इन सूट्स की या इन साड़ीज की जनरली सिविल सर्विस एस्पिरेंट्स को ज़्यादा आदत नहीं होती है, they are not very comfortable with it. And eventually अगर इंटरव्यू के दिन आप जो है इस तरह का ड्रेसअप करके जाते हैं तो you will not feel very confident about it and you will not be very comfortable about it. और इस करके कई कई बार क्या होता है, interview starts going towards south, है ना। इंटरव्यू जो है वो धीरे धीरे खराब होने लग जाता है, आप अच्छे से कॉन्फिडेंटली आंसर नहीं कर पाते हो, या आपके बिहेवियरल ट्रेट्स में जो है वो अंडर कॉन्फिडेंस, लो कॉन्फिडेंस का जो अप्रोच है वो दिखने लगता है, जिसके कारण आपको लाइक पाँच से सात मार्क्स जो है वो कम मिल सकते हैं। तो ड्रेस कोड सबसे इंपॉर्टेंट है। इसका रेमेडी क्या है कि आपको जो है ड्रेस कोड या तो अगर आप पा रहे हैं प्रॉपर फूड सूट पा रहे हैं या फिर टाइज पा रहे हैं या फिर आप साड़ी पा रहे हैं, तो अगर आपको ये पाना है तो आपको इसकी प्रैक्टिस करनी है, मॉक इंटरव्यूज अटेंड करिए, वहां पे जो ड्रेस आप पाने वाले हैं इंटरव्यू के लिए उसी को जाके पाइए और वहां पे जो है अपने आप को कंफर्टेबल करने की कोशिश करिए।
जो भी मेल कैंडिडेट्स होते हैं उनको काफ़ी ज़्यादा इशू आता है, स्पेशली विद टाई। अगर वो टाई पाते हैं तो टाई से जो है उनको एक घुटन टाइप का महसूस होता है और जिसके कि they are not very comfortable with it. So अगर अगर आपका ड्रेस कोड आपने पहले सोचा हुआ है तो मेक श्योर आप उसके साथ रिहर्स कर रहे हैं। Second is the about you bomb. ये बॉम्ब जो है बहुत ही खतरनाक होता है और सबको पता होता है, ये क्वेश्चन सबके लिए आ रहा है। जब भी आप पैनल के सामने बैठोगे, उसके उनके सामने आपका डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म है, वो आपके बारे में जानते हैं, फिर भी जानबूझ के आपसे वो अबाउट यू का क्वेश्चन पूछते हैं ताकि वो जान सके कि आप अपने बारे में कितना जानते हैं, आपने जो चीज़ें लिखी हैं क्या आप वैसे पर्सनैलिटी के मालिक हैं भी कि नहीं। तो ये चीज़ जो है बहुत मैटर करती है। 95% इंटरव्यूज़ का स्टार्टिंग जो है वो अबाउट मी से होता है और जैसे कि मैंने आपको बताया, पहला impression is the best impression. अगर आपने अबाउट मी को जस्टिफाई नहीं किया तो आपका इंटरव्यू यहाँ से साउथ की तरफ जाता है, आपके नंबर जो है यहाँ पे कटने लग जाते हैं। इस यहाँ पे मैं आपको बात बताना चाहूँगा कि जब भी आप इंटरव्यू एंटर करते हैं तो आपको जो है कैंडिडेट को एवरेज मार्क्स जो है वो अलॉट किए जाते हैं। जैसे अगर 150 मार्क्स का इंटरव्यू है तो आपको 75 मार्क्स दिए जाते हैं। यहाँ से आप नंबर अपने ऐड करते हैं या फिर अपने नंबर घटा लेते हैं, ये कंप्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करता है गाइस, ठीक है जी। So dress code and about you second thing. Third is detailed application form issues. हम लोगों को डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म भरने को दिया जाता है। इसमें आपके ऊपर, आपकी जो है पर्सनालिटी के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, आपके एकेडमिक करियर के ऊपर क्वेश्चन होते हैं, आपके पेरेंटल Information होता है, आपके इंटरेस्ट हॉबीज होती हैं, कौन सी प्लेसेस आपने विजिट की हैं, आपका अबाउट में लिखा होता है, बड़ी सारी चीज़ें आपकी यहाँ पे लिखी होती हैं। तो जब आप इसे भरते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही जो है केयरफुली इसको भरना है, क्योंकि यही जो है आपका पहला बेसिकली इंटरेक्शन बनता है आपके पैनल मेंबर्स के साथ। मेंबर्स जो हैं इस चीज़ को पढ़ते हैं, आपका डिटेल एप्लीकेशन फॉर्म पढ़ते हैं और आपके बारे में एक जजमेंट बनाते हैं और देन उसको जो है एक खांचे में जब आप आते हो तो आपको जो है उस खांचे में पिरोने की कोशिश करते हैं। सो बात वही है, अगर आपने डिटेल एप्लीकेशन फॉर्म को प्रॉपरली नहीं भरा है, उसको प्रॉपरली कवर अप नहीं किया है, तो आप जो है बहुत बड़े इशू में फंसने वाले हो। कैसे? जैसे आपने जो है वहाँ पे जो हॉबीज़ लिखी हैं उसको आपने प्रॉपरली सर्च आउट नहीं किया है या प्रॉपरली जो है उसको कवर नहीं किया है, या आपने अपना एकेडमिक जो ट्रांजिशन है, मीन्स आपने जैसे साइंस से अगर सोशल साइंस में ट्रांजिशन किया हुआ है, अगर आपने उसको कवर अप नहीं किया, गैप ईयर है उसको कवर अप नहीं किया हुआ है, अगर आप ये सब चीज़ें कवर अप नहीं करोगे गाइज, आपका जो होम टाउन है या आपका जो लोकल प्लेस है उसको आपने कवर अप नहीं किया है, तो ये सब इश्यूज जो हैं वो आपको आ, कहीं ना कहीं इंटरव्यू में फेस करने पड़ सकते हैं, उसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जा सकता है और आप जो है वहाँ पे क्या होंगे, अपने ही डिटेल एप्लीकेशन फॉर्म में फंस के रह जाएंगे। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इशू, अगर डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म प्रॉपरली नहीं किया हुआ तो वहाँ पे आप फेल हो सकते हैं। देन इज बिहेवियरल इश्यूज, ये ये भी बहुत इंपॉर्टेंट आपका एक पर्सनैलिटी का रूप झलकाता है। बिहेवियर, आइदर जो भी कैंडिडेट्स एंटर करते हैं पर्सनैलिटी टेस्ट के लिए, सबके सब नर्वस होते हैं, ऐसा नहीं कि कोई नर्वस नहीं होता। Like everybody, hundred percent of the candidates who enter the interview room they are nervous, but candidate जो हैं या तो वो अंडर कॉन्फिडेंट होते हैं या वो ओवर कॉन्फिडेंट होते हैं, ठीक है जी। आपको जो है बहुत ही फाइन लाइन लेके चलना है। अगर आप अंडर कॉन्फिडेंट होंगे तो आप जो है पैनल मेंबर से आंखें चुराएंगे, आप इधर उधर देखेंगे, आप जो है स्टैमर करेंगे, या फिर आपका जो बॉडी का जो बॉडी लैंग्वेज होगी वो जो है बहुत ज़्यादा पॉजिटिव नहीं होगी, और ये सब चीज़ें जो है आपके आंसर्स जो में झलकेगा, ये सब चीज़ें जो है आपके जब आप उनको एक्सप्रेशन दोगे तो उसके अंदर झलकेगा और ये जो है आपके लिए नेगेटिव साबित हो सकता है। सिमिलरली अगर आप ओवर कॉन्फिडेंट है, अगर आप ओवर कॉन्फिडेंट है तो वो आपके आंसर्स में झलकेगा, आपके वेशभूषा, आपके पहनावे में, आपके बिहेवियर में झलकेगा, और वो भी जो है कहीं ना कहीं आ, सही नहीं जाता है। कहीं ना कहीं जो है आप क्या होते हैं, आ, मतलब कि अपने ट्रैक से भटक जाते हैं, या फिर जो है आप ओवर कॉन्फिडेंस में कुछ ऐसा बोल जाते हैं जो कि आपको नहीं बोलना चाहिए, ठीक है जी। So behavioural issues very very important. Under confident, over confident होना दोनों ही खराब है। आपको एक बहुत फाइन लाइन लेके चलनी है जहां पे आप, आप, आप जो है अप्रोचेबल हैं, आप जो है हम्बल हैं, और, और आप जो है एक, एक बेसिकली ना ज़्यादा कॉन्फिडेंट हैं, ना ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट, ना ज़्यादा अंडर कॉन्फिडेंट है। इस तरह की अप्रोच आपको देनी है, ठीक है जी। Next is ambiguity. आंसर्स बहुत बारी ऐसा होता है मॉक इंटरव्यूज के टाइम पे कि जो स्टूडेंट्स हैं उनसे कुछ पूछा जाता है और उनको उनका जवाब पता भी होता है, बट वो क्या होता है वो एम्बिगस हो जाते हैं, उसको जो है डायरेक्टली अटैक नहीं करते आंसर को, वो गोल गोल बातें घुमाने लग जाते हैं, या जो है जो क्वेश्चन पूछा होता है उससे निकल के कहीं और चले जाते हैं। ये सारी चीज़ें जो है कहीं ना कहीं क्या करती हैं, एक काउंटर क्वेश्चनिंग के लिए जो है ओपन हो जाती है कि भाई जो पैनल मेंबर्स है वो आपको काउंटर क्वेश्चन कर सकते हैं जहाँ पे आप फंस सकते हो, या आप जो है आंसर से बिल्कुल ड्रिफ्ट हो जाते हो और जो कि पैनल मेंबर्स के ऊपर बहुत ही बुरा इंप्रेशन डालता है। तो एम्बिगस नहीं होना है, यू आपको you have to be very specific to the point, and अगर आपको आंसर पता है तो आपको जो है उसे टू द पॉइंट बताने की कोशिश करनी है। अगर उसको ऊपर एलेबरेट करने को बोला जाता है तब आप जो है उसको अगेन स्पेसिफिकली उसी क्वेश्चन के दायरे में रह के एलेबरेट कर सकते हो गाइस, ठीक है जी। नेक्स्ट इज रिजिडिटी. अपने आंसर्स में रिजिडिटी नहीं लेके आने। बहुत सारे आपको इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे जहां पे सोशल इश्यूज इन्वॉल्व होंगे, या जहां पे जो है कोई पर्टिकुलर सेंसिटिव मैटर जो है वो इन्वॉल्व होगा, जैसे करप्शन का मैटर हो गया, कोई इस तरह का मैटर इन्वॉल्व हो सकता है। सो यहाँ पे जो है आपको एक रिजिड अप्रोच, एक इनफ्लेक्सिबल अप्रोच नहीं लेके चलनी है, आपको जो है एक्सट्रीम अप्रोचेज नहीं लेके चलनी है। You have to be flexible and आपको जो है एक एक प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच, एक फ्यूचर ओरिएंटेड पॉजिटिव आउटलुक लेके चलना है अपने आंसर्स के अंदर, ठीक है जी। सो रिजिडिटी नहीं लेके चलना है। And finally yes sir syndrome को अवॉइड करना है। यस सर सिंड्रोम क्या होता है गाइस? यस सर सिंड्रोम होता है कि आपसे कोई भी सवाल पूछा गया, आपको अगर नहीं भी पता उसके ऊपर तो आप उसके ऊपर या तो सोच के कुछ ना कुछ बोलने की कोशिश करेंगे, या जो है आप उसके ऊपर like beating around the bush, वही एम्बिगिटी दिखा के घुमाने की कोशिश करने की कोशिश, घुमाने घुमाने की कोशिश करेंगे। तो ये काम आपको नहीं करना है, ठीक है जी। अगर आपको आता है तो आपको क्लियरली जो है उसका जवाब देना है। अगर आपको क्वेश्चन का आंसर नहीं आता है, जो कि मोस्टली लाइक दस में से सात क्वेश्चन या दस में से छह क्वेश्चन, दस में से पांच क्वेश्चन ऐसे होंगे आपको नहीं आते होंगे, तो आपको जो है उनको सिंपली डिक्लाइन कर देना है, मतलब पोलाइटली डिक्लाइन कर देना है उसको, और आप जो है लाइक अगर आप डिक्लाइन कर देंगे तो आपको दूसरा सवाल पूछा जाएगा, ठीक है जी। सो ये आपको करना है, ये नहीं सोचना है कि अगर मैं डिक्लाइन कर दूंगा तो मुझसे और सवाल नहीं पूछे जाएंगे और मेरा इंटरव्यू ओवर हो जाएगा, ऐसा नहीं है। वो जानते हैं कि आप प्री और मेंस जो हैं वो निकाल के आए हैं, आपके अंदर नॉलेज तो काफ़ी ज़्यादा है, so they will give you a lot of chances और वहाँ पे आपको जो है क्वेश्चन करेंगे so that they can get the best out of you guys, ठीक है। सो ये कुछ जो है एरियाज अगर आप इसके ऊपर काम करोगे तो you will never fail in the interview, and अगर इन एरियाज को छोड़ दोगे तो there is a definite chance कि आप अपने इंटरव्यूज में लो स्कोर करेंगे and you will fail guys, ठीक है। So that was the area जहां पे हमें काम करने की ज़रूरत है। एनीवेज, अगर आप लोग चाहते हैं कि आपका जो है मॉक इंटरव्यू लिया जाए और आपके ये इश्यूज़ को अगर हम लोग रिजॉल्व करें वन ऑन वन एनालिसिस के साथ, पैनल के एनालिसिस के साथ, so we are setting a mock interviews. हम लोग मॉक इंटरव्यू सेटअप कर रहे हैं, हम लोग one on one DAF analysis setup कर रहे हैं and with a very very experienced faculty. हम लोगों के पास डॉक्टर डी आर भट्टी हैं, एक्स डी जी पी हैं, I R S officer, serving I R S officers हैं, uh, आपके आर्मी ऑफिसर्स हैं एंड प्रोफेसर संधू सर हैं। So all of them are here to help you out. If in case if you want to get your mock interviews done, so you can contact this helpline number which is dedicated for the interview candidates, uh, nine zero five six five two three double seven five. आप यहाँ पे कॉन्टैक्ट करके अपने मॉक इंटरव्यूज बुक कर सकते हैं। Mock interviews are starting from fifth June onwards from uh, in Chandigarh and it is starting from twelfth June onwards in Shimla. So again, जो भी वेन्यू आपको सूटेबल है आप इन नंबर्स में कॉल करके अपने मॉक इंटरव्यूज बुक कर सकते हैं। This is completely free of cost guys. So that is it for this particular session. I hope आप जो है इन चीज़ों के ऊपर काम करेंगे, देखेंगे, ध्यान देंगे and I hope this will bring benefit out of you, like this will give some boost up for you people. Thank you very much and all the very best. Bye bye.